नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Har Har Mahadev. आज पहला जत्था जम्मू के भगवती नगर से रवाना हुआ, जिसकी जो इनॉग्रेशन है, जिसका उद्घाटन किया, उस यात्रा को हरी झंडी दिखाई एलजी मनोज सिन्हा जी ने। डिवकॉम जम्मू मौजूद थे, डीसी जम्मू और अन्य जो पुलिस के आला अधिकारियों की मौजूदगी में पहले जत्थे का रवाना हुआ। Amarnath Yatra से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है कि हम बाबा भोले शंकर का लाख लाख शुक्र करते हैं। एक गाड़ी जो कि दुर्घटनाग्रस्त हुई है, यानी एक एक्सीडेंट हुआ है नेशनल हाईवे पर, बताना चाहेंगे, जिसमें डीएसपी समेत जो कि जम्मू कश्मीर पुलिस के तीन जो कर्मचारी हैं, यानी पुलिसकर्मी है, वो इसमें घायल हुए हैं। इस समय जो तस्वीरें हम आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर बता रहे हैं कि अमरनाथ सिक्योरिटी कॉन्वाई जो गाड़ी है वो एक एक्सीडेंट जिससे हुआ है, जो कि सरमोली नाले के पास हुआ है और जम्मू नेशनल, जम्मू कश्मीर नेशनल हाईवे के ऊपर। और साथ ही साथ उन्हें फिलहाल जो इस समय गाड़ी का जो नंबर हम आपको बता रहे हैं, गाड़ी का नंबर है J K zero two C J K zero two C W four six zero five. फिर से देखिए, J K zero two C W four six, यानी कि ये गाड़ी का नंबर फोर सिक्स जीरो फाइव ये गाड़ी का नंबर है। फिलहाल जो एसएसपी उधमपुर डॉक्टर विनोद कुमार से हमारी बात हुई है और उन्होंने कहा है कि फिलहाल उन्हें जो हॉस्पिटल है उधमपुर में वहाँ पर ट्रीटमेंट के लिए शिफ्ट कर दिया और फिलहाल वो चारों जो है खतरे से बाहर है। जिस तरह की कोई भी कार्यक्रम होते, चाहे वो समाजी हो या चाहे सियासी हो, चाहे धार्मिक कार्य हो, हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस के कंधों पर एक दायित्व रहता है, हमारे सुरक्षा बलों का अहम योगदान रहता है, हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस का या हमारी ये कहेंगे इंडियन आर्मी का, यानी कि साफ तौर पर जम्मू कश्मीर पुलिस का एक अहम योगदान रहता है ऐसे कार्यक्रमों को, ऐसे जो समारोहों को यानी कि सफल बनाने के लिए। और फिर से ये जो इस तरह की जब घटना होती है तो कहीं ना कहीं दिल दहल जाता है। फिलहाल ये कहेंगे भोले शंकर बाबा की कृपा बनी रही है कि डीएसपी जो हैं और साथ तीन जो पुलिसकर्मी हैं वो फिलहाल खतरे से बाहर हैं, उन्हें उपचार के लिए भेज दिया गया था और फिलहाल खतरे से बाहर जो हमारी एसएसपी जो उधमपुर है विनोद कुमार जी से जो फोन लाइन पर बात हुई है। फिलहाल ये जब गाड़ी जो आप देख रहे हैं, इस समय दिखाया हमने आपको, ये गाड़ी जो थी उधू यानी कि नेशनल हाईवे की ओर ये जो कॉन्वाई थी यानी Amarnath Yatra को लेकर ये गाड़ी जो हम आपको इस समय आपकी मोबाइल स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। और आगे से देखिए गाड़ी किस कदर यानी कि इसके परखच्चे उड़ गए हैं, आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कितनी बुरी तरह से गाड़ी जो है दुर्घटनाग्रस्त हुई है। और भगवान ना करे जो बीच में बैठे हमारे पुलिस कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, उन्हें कोई नुकसान होता, पर ये जरूर कहेंगे भोले बाबा ने अपनी असीम कृपा बनाई है जिसके चलते इतनी बड़ी घटना के बाद भी वो सुरक्षित है। फिलहाल उन्हें उपचार के लिए उधमपुर हॉस्पिटल भेज दिया गया। ये पुलिस की गाड़ी जो हमने आपको बताई, ये गाड़ी है जो ये अमरनाथ सिक्योरिटी कॉन्वाई जो गाड़ी है, जो आप जानते हैं कि सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात के बीच में आज पहला जत्था गया और कहीं ना कहीं आज सारे चौकन्ने हैं सुरक्षा एजेंसीज की बात करें, हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेज की, इंडियन आर्मी की, जम्मू कश्मीर पुलिस की, तो दिन रात इनका एक है, क्योंकि बासठ दिन की ये लंबी जो यात्रा भोले बाबा की, भोले शंकर की, वो आज से शुरू हो चुकी है, उसका आगमन हो चुका है और पहला जत्था भी रवाना हो चुका है। और कहीं ना कहीं अब जब बासठ दिन की यात्रा में पूरा जो दायित्व है हमारे प्रशासन से लेकर पुलिस के आर्मी तक पैरामिलिट्री फोर्सेज ने अपने कंधों पर उठाया कि किस तरह से जनता को सुरक्षा के लिहाज से भी अगर देखा जाए तो सुरक्षा की सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है हमारे सुरक्षा बलों पर, हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस पर, पैरामिलिट्री फोर्सेज पर है, क्योंकि वो हैं तो हम कहीं ना कहीं हर अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। और इन चीज़ों को भी, सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हैं, जिस तरह के हालात हैं उसके बीच में इस तरह की यात्रा को सफल बनाना, हम दिल से सैल्यूट करते हैं हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस को, हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेज को, इंडियन आर्मी को और अन्य जो दल हैं उनको। और साथ ही साथ ये कहेंगे कि जिस तरह से मनोज सिन्हा जी की तरफ से सब पहले ही कह दिया गया था कि कोई भी गलती की गुंजाइश नहीं है, चौकसी पूरी बढ़ती जा रही है सुरक्षा के बीच, सुरक्षा तंत्र के यानी कि एक कड़ी सुरक्षा घेरे के बीच में आज जो पहला जत्था है रवाना हुआ, जिसकी उद्घाटन किया है एलजी मनोज सिन्हा ने। और जो भी समय हम देख रहे हैं, हमें देख रहे हैं, हम यही कहेंगे जो घरों में बैठे हुए आप पल पल की खबरें आपको Amarnath Yatra के रिलेटेड आप तक पहुंचाते रहेंगे। और ये कहेंगे बा, भोले बाबा अपनी असीम कृपा हमारे देश पर, जम्मू कश्मीर की जनता पर हमेशा बनाए रखे और जो लोग इस समय रवाना हुए उनकी यात्रा मंगलमय हो। फिलहाल ये बड़ी खबर जो आ रही थी Amarnath Yatra को लेकर के डीएसपी और अन्य तीन हमारे पुलिस के जो कर्मचारी हैं, पुलिस पर्सनल हैं, फिलहाल एक गाड़ी जो दुर्घटना हुई जो कि अमरनाथ सिक्योरिटी कॉन्वाई गाड़ी है और जिसमें आपने देखा कि अब हमारी पुलिस भी इस समय सुरक्षा बल, हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेज चौकन्नी एजेंसी है, इस समय सुरक्षा के घेरे को पूरी तरह से उस घेरे के अंदर हमारे यात्रियों को सुरक्षित पहुंचाना उनके असली मुकाम तक, जहां पर ये बाले भोला बाबा का जो आशीर्वाद लेने के बाबा बर्फानी के नाम से जानने वाले उनके उस यात्रा के लिए पूरी तरह से वचनबद्ध है और अपनी पूरी जो हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास करते हैं। फिलहाल उनकी गाड़ी एक दुर्घटना हुई सरमोली नाले के पास, जहां पे बताना चाहेंगे फिलहाल जो डीएसपी समेत तीन लोग जो घायल हुए थे उन्हें उपचार के लिए उधमपुर हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट के लिए भेज दिया गया था। ये एसपी एसएसपी जो विनोद कुमार के द्वारा जो हम तक जानकारी मिली है। हम फिर से कहेंगे जो भी समय देख रहे हैं हम Har Har Mahadev जरूर कहेंगे, क्योंकि महादेव वो देवों के देव हैं जिन्होंने सृष्टि को बचाने के लिए विष का प्याला सेवन कर लिया था कि सृष्टि पर कोई आंच ना आए, क्योंकि उसी के चलते उन्होंने उन्हें नीलकंठ के नाम से भी जाना जाता है। और गले में आपने देखा किस कदर उन्होंने विष जो उनके था, क्योंकि एक स्वरूप जो था शिव जी भोले शंकर जी का वो भी देखने को मिलता। कई सारे कैलेंडर्स में हम जब देखते हैं तो ये चीज़ उनके एक नीला होता, उन्हें नीलकंठ के नाम से भी जाना जाता है कि उस जहरीले विष को पीकर उन्होंने सृष्टि को बचाया था, वो उसी इसी के चलते उन्हें नीलकंठ के नाम से भी जाना जाता है। इसीलिए भोले शंकर के दरबार में विदेशों से, देशों से, अलग अलग राज्यों से, यूटी से लोग आज जो यात्रा बासठ दिन की यात्रा आज यानी शुरू हुई है, आज पहला जत्था गया है और पहली जो जुलाई है तो तब जो के दर्शन होंगे। उसके बाद 62 दिन की यानी 31 जुलाई तक ये यात्रा, लंबी यात्रा चलेगी और सुरक्षा के पूरे इंतजाम किए गए, अपनी तरफ से पूरे प्रयास किए गए और जम्मू की कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेशन, कश्मीर के लोग भी बाहें फैलाए इस यात्रा का स्वागत कर रहे हैं और उनके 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 चेहरों पर भी खुशी है, क्योंकि ये यात्रा एक धार्मिक आस्था का प्रतीक तो है, वहीं दूसरी तरफ एक भाईचारे की मिसाल भी है। यानी इस यात्रा में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हर कोई अपना योगदान देता है, बेहतर से बेहतर करने का प्रयास देता है और उन दुश्मन ताकतों के मुंह पर एक तमाचा है जिन्होंने हमेशा इस भाईचारे को तोड़ने की कोशिश की है, धर्मों में बांटकर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकी हैं। और कहीं ना कहीं काफ़ी सारे नेताओं के, जो कश्मीर के नेता, उनकी भी काफ़ी सारी जो वीडियोज़ और बयान भी आए कि हम स्वागत करते हैं और यहाँ के लोग बाहें फैलाए इस यात्रा का स्वागत कर रहे हैं और यात्रा की मंगल कामना की उम्मीद कर रहे हैं और ये अपने तरफ से 100% देने की, अपने जो हॉस्पिटलिटी एंड प्रोटोकॉल की माध्यम से मेज़बानी के लिए हमेशा तैयार इस यात्रा को लेकर, तो उन्हें भी काफ़ी खुशी होती है कि एक भाईचारे की मिसाल है। जगह जगह पर लोग लंगर लगाते हैं पुण्य इस यात्रा के चलते पुण्य, क्योंकि दूर दराज से जो यात्री, जो श्रद्धालु आते हैं, उन्हें किसी भी चीज़ की, क्योंकि गर्मी का मौसम है, पानी की या खाने पीने की उन्हें कम, कमी ना हो। और हाल ही में हमने इंटरव्यू किया था जम्मू के मेयर राजेंद्र शर्मा का, उन्होंने कहा था लगभग 450 से शौचालय भी का भी जो, क्योंकि मेन चीज़ें जो रहती हैं, अगर Amarnath Yatra की बात करें, किसी तरह की यात्रा के या कार्यक्रम की बात की, मेन चीज़ें रहती है पानी और शौचालय, क्योंकि और गर्मी का मौसम है, गर्मी में दोनों चीज़ें बहुत ही अनिवार्य हैं और अगर पानी ना हो तो खुद सोचिए लोग किस तरह से सर्वाइव करके। इस चीज़ों को सारों को मुद्दे मद्देनजर रखते हैं प्रशासन और सरकार की पैनी नज़र है कि ये यात्रा जो है आज के दिन जिसका शुरुआत हुई है, मिलकर जम्मू कश्मीर के लोगों की भाईचारे की एक मिसाल है। हजार करोड़ों लोगों की आस्था का सवाल है, देश भर से लोग यहाँ पर आते हैं, आस्था का सवाल है, आस्था का प्रतीक है, तो हर कोई चाहता है यात्रा मंगलमयी हो। हम फिर से कहेंगे, या बोले बाबा हमारे सुरक्षा बलों पर, हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस पर, हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस पर, हमारे देश पर, समस्त देश पर अपना आशीर्वाद हमेशा बनाए रखे और बुरी नज़रों से, बुरे लोगों से, बुरी ताकतें जो हैं उनसे हमेशा हमारे देश को, हमारी आर्मी को, हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस को, हमारे सुरक्षा बलों को हमेशा बचाए रखें। आपका क्या कहना है इस वीडियो को देखकर? अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। Har Har Mahadev, जय हिंद, जय भारत।